Poco F1 के लिए जो है Android 13 का बिल्ड आया हुआ है। Android 13 को जैसे कि Tiramisu बोलते हैं, तो टी है एंड्रॉयड टी का Tiramisu. बाकी यहाँ पे जो है एंड्रॉयड 12 के मुकाबले चेंजेस तो आपको काफ़ी देखने को मिल ही जाते हैं। हालांकि अभी प्रॉपर पूरी तरीके से आपको सभी Android 13 के फीचर्स तो देखने को नहीं मिलते, कुछ वर्किंग है कुछ नहीं है। तो अभी जैसे कि बीटा देखने को मिल रहा है, अभी आपको स्टेबल तो नहीं, लेकिन आगे जाके वो भी मिलेगा। फिलहाल फिर भी जो है अगर हम बात करें तो यहाँ पे एनिमेशन काफ़ी ज़बरदस्त और काफ़ी स्मूथ मिल जाता है एंड्रॉयड 12 के मुकाबले, जैसे कि काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है Android 13। तो धीरे धीरे जो है और भी सारी चीज़ें देखने को मिलेंगे। फिलहाल इसमें मैं आपको कंप्लीट Review बताने वाला हूँ जो कि Arrow OS का है Android 13, और इसका इंस्टॉलेशन आज नहीं तो मैं अपलोड आप लिए कर दूंगा। फिलहाल जो है यहाँ पे अगर हम बात करें इसके अंदर हमें क्या कुछ मिलता है तो वो सारी चीज़ों के बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को भी लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो जैसा कि यहाँ पे Arrow OS का लोगो मिल जाएगा और Arrow OS version 13.0 unofficial देखने को मिलता है, और यहीं पे एंड्रॉयड वर्जन भी है जो कि 13 में मिल जाता है, तो ये मिलने वाला। बाकी अगस्त का 2022 का आपको सिक्योरिटी पैच मिल जाता है इसके अंदर में, और इलेक्ट्रोपर्फ जो कर्नल है वो आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है, और फिर यहाँ पे बिल्ड नंबर देखने को मिलता है। बाकी सेटिंग्स की बात करें तो नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर आपको जो है यहाँ पे सिम पे जाना है, और यहाँ पे आपको एक बार एक चीज़ दिखा देता हूँ, इसके अंदर जो प्रेफर नेटवर्क है थ्री जी एंड फोर जी का ही ऑप्शन देखने को मिलता है। बाकी फिर वाईफाई कॉलिंग का ऑप्शन मिल जाता है जो कि वाईफाई कॉलिंग काम करता है। वैसे हॉटस्पॉट की अगर बात करें तो ये आपका बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है, हॉटस्पॉट आप यूज़ कर पाओगे। तो यहाँ पे आपको ऐसी कोई दिक्कत तो फिलहाल देखने को नहीं मिल रही है, बिल्कुल अच्छे तरीके से हॉटस्पॉट हमारा यहाँ पे काम कर रहा है, तो इसमें हमें प्रॉब्लम नहीं होगी। बाकी कनेक्टेड डिवाइस के अंदर कास्ट की बात करें तो कास्ट में कोई एरर तो नहीं आया कनेक्ट करते टाइम, लेकिन ये जो है कनेक्ट बिल्कुल भी नहीं हुआ काफ़ी ट्राई करने के बाद में भी। बाकी ऐप्स के अंदर में यहाँ पे हमारा जो लॉन्चर है इसके अंदर में डिफ़ॉल्ट ऐप्स के अंदर, तो यहाँ पे लॉन्चर आपको पिक्सल लॉन्चर देखने को मिल जाता है, जिसमें नॉर्मल सी सेटिंग्स हमें मिलती है। और फिर यहाँ पे स्क्रीन टाइम ये सब आपको मिलेगा, और नोटिफिकेशन ये आपको बिल्कुल सेम उसी तरीके से मिलता है जैसे कि एंड्रॉयड 12 के अंदर में, तो उसी तरीके से आपको बबल नोटिफिकेशन ये सब जो है देखने को मिल जाते हैं, ब्लिंक लाइट ये सब। बैटरी के अंदर में आपको जो थर्मल प्रोफाइल दिया गया है इसका थोड़ा सा यूआई अगर आप देखोगे तो इसमें थोड़ा बहुत आपको चेंजेस देखने को मिल जाता है, जो कि एंड्रॉयड 12 के मुकाबले थोड़ा चेंज देखने को यहाँ पे मिलता है। पूरी तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो है। और फिर बैटरी यूजेस मिल जाता है जो कि सही से ऐड हो रहा है, बिल्कुल परफेक्ट। यहाँ पे बैटरी सेवर दिया गया है, और यहीं पे एडिप्टिव बैटरी का भी ऑप्शन हमें मिल जाता है, और यहीं पे बैटरी परसेंटेज का भी ऑप्शन मिल जाता है। बैटरी बैकअप की बात करें टू आवर फिफ्टी परसेंट ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले करने के बाद एटी सेवन परसेंट बैटरी मिली है, जैसे कि अब जो है ऐसे ही सारे रोम्स में मैं टेस्ट कर रहा हूँ, तो इतना जो है हमें यहाँ पे मिल जाता है। और फिर अगर हम साउंड एंड वाइब्रेशन की तरफ चलते हैं तो यहाँ पे जो है आपका जो फ़ोन रिंगटोन का यूआई है कुछ इस तरीके से मिलता है, जो कि आगे चेंज ज़रूर होगा। बाकी फिर यहाँ पे मीडिया की तरफ चलते हैं तो मीडिया में भी आपको जो है काफ़ी अच्छा यहाँ पे मिलने वाला है। बाकी एंड्रॉयड 12 के मुकाबले अगर हम बात करें तो वैसे इसके अंदर जियो सावन भी काम कर ही रहा है। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से जो है हमारा यहाँ पे ये जो है मीडिया मिल जाता है। वैसे आपके जो एक्टिव ऐप्स है वो भी आपको स्टेटस बार पे ही देखने को मिल जाते हैं, तो यहाँ से आप स्टॉप भी कर सकते हो उनको। फिलहाल यहाँ पे अगर हम पाउज प्ले की बात करें तो कुछ इस तरीके से मिल जाता है यहाँ पे। तो ये आपको जो है इस तरीके से एनिमेशन देखने को इसमें मिल जाता है। और जो टाइमर यहाँ पे दिया गया, अगर आप यहाँ पे बढ़ाते हो आगे भी तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से एनिमेशन मिल जाता है। और जो वॉल्यूम है इसमें अगर आपको याद होगा तो एंड्रॉइड 12 के अंदर क्या था कि इसमें स्लाइड करने पे काफ़ी लैग लैग सा देखने को मिलता था, जो कि इसके अंदर ये चीज़ बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलता है। वॉल्यूम इसका जो स्लाइडर है उस पर भी जो है काफ़ी ज़्यादा स्मूथ आपको मिलने वाला है। तो इस कुछ इस तरीके से जो है हमें यहाँ पे इसका मीडिया प्लेयर देखने को मिल जाता है, जो कि उससे काफ़ी ज़्यादा बेटर है एंड्रॉइड 12 के मुकाबले। और फिर नीचे अगर हम यहाँ पे आते हैं तो वाइब्रेशन एंड हैप्टिक के लिए भी दिया गया है, जैसे कि यहाँ पे रिंगटोन वाइब्रेशन हो गया, vibrate first and then ring, इस तरीके से आपको ऑप्शंस मिल जाता है। एंड नीचे फिर आते हैं तो यहाँ पे भी जो है आपके सभी साउंड के ऑप्शंस मिल जाएंगे, allow show icon when in vibrate mode, तो वाइब्रेट मोड का आइकन ऑन ऑफ आप कर सकते हो वहाँ से। बाकी ये जो दिया गया है आपका ये बिल्कुल इसी तरीके से काम कर रहे हैं एम आई साउंड एनहांसर। और क्लियर स्पीकर मिल जाता है, डस्ट वस्ट आपके फ़ोन के थोड़ा बहुत जो है क्लियर हो जाते हैं इसको जब भी आप ऑन करोगे। और फिर यहाँ पे हम चलते हैं डिस्प्ले की तरफ, तो यहाँ पे ऑटो ब्राइटनेस काम कर रहा है। ऑटो ब्राइटनेस में हमें कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली है, ये काम कर रहा है। डबल लाइन क्लॉक भी आपका मिल जाता है, ऑलवेज शो टाइम इन्फो भी दिया गया है जो कि आपका ऑलवेज ऑन है, ये भी बिल्कुल इसी तरीके से काम कर रहा है यहाँ पे। तो आप ऑलवेज ऑन का भी यूज़ अच्छे तरीके से यहाँ पे कर सकते हो। इसमें भी फिलहाल मुझे कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली, बिल्कुल परफेक्ट वर्किंग मिल जाता है। और फिर स्क्रीन टाइम आउट के अंदर भी, भी आपको स्क्रीन अटेंशन मिल जाता है, जिससे आप अपनी स्क्रीन पे देखते रहोगे तो आपकी स्क्रीन को ऑफ नहीं होने देता। डार्क थीम देखने को मिल जाता है। और इसके अंदर में जो डिस्प्ले साइज़ एंड टेक्स्ट दिया गया है, इसका प्रीव्यू आपको चेंज देखने को मिलेगा। Android 13 इसमें चेंज है। साथ साथ नीचे भी आप सेटिंग्स देखोगे तो थोड़ा बहुत आपको चेंज देखने को मिल जाता है पहले के मुकाबले, तो इसमें भी आपको चेंज मिल जाएगा। ऊपर प्रीव्यू तो पूरा चेंज ही है फिलहाल। फिर नाइट लाइट की अगर हम बात करें तो ये भी इसके अंदर काम कर रहा है, इसमें भी आपको दिक्कत नहीं होगी, बिल्कुल वर्किंग मिल जाता है। और रोटेशन भी काम कर रहा है। स्क्रीन सेवर इसका भी आप देखोगे तो यहाँ पे ये जो यूआई है बिल्कुल ही चेंज देखने को मिलता है। इस तरीके से अब यहाँ पे मिलने वाला है, जो कि हमें उसमें तो बिल्कुल अलग ही देखने को मिलता था, लेकिन यहाँ पे चेंज हो चुका तो इसका यूआई बिल्कुल आपको चेंज मिल जाएगा। और टैप टू बैक ये भी हमें जो है यहाँ पे बिल्कुल वर्किंग मिल जाता है, तो इसके अंदर भी हमें कोई दिक्कत नहीं मिलता है। नीचे फिर अम्बिएंट डिस्प्ले का ऑप्शन यहाँ पे भी हमें देखने को मिल जाता है, जो कि इसके भी सारे ऑप्शन आप यूज़ कर पाओगे। एसेसिबिलिटी के अंदर आपको नॉर्मल पूरी सेटिंग्स मिल जाती है। कलर एंड मोशन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, इसके अंदर भी रिमूव एनिमेशन ये सब आपको मिल जाएगा। एंड एक्स्ट्रा डिम का भी ऑप्शन दिया गया है, तो ये सब आपको इसके अंदर मिल जाता है। वहीं अगर हम बात करें सिक्योरिटी की, तो सिक्योरिटी में आपको क्या है कि यहाँ पे आपको जो फिर फिंगरप्रिंट मिल जाता है, फेस अनलॉक नहीं है उसे। ये जो रोम है यहाँ पे नॉट इनक्रिप्टेड है, बाय डिफ़ॉल्ट डिक्रिप्ट देखने को मिल जाती है। और फिंगरप्रिंट जो है हम इसके अंदर जो दिया गया है मैं यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ किस तरीके से काम करती है। इसके अंदर जो फिंगरप्रिंट में एनिमेशन है, वाटर ड्रॉप जैसा जो वेव्स उठती हैं उस टाइप से आपको इसके अंदर एनिमेशन मिलता है, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त, काफ़ी स्मूथ है। हालांकि सेटिंग्स बिल्कुल नॉर्मल सी आपको देखने को मिलती है, लेकिन एनिमेशन जो फिंगरप्रिंट का वो काफ़ी ज़बरदस्त है। तो एंड्रॉइड 12 के मुकाबले वो भी काफ़ी बेटर होने वाला है। फिर यहाँ पे प्राइवेसी है, लोकेशन है, सेफ्टी इमरजेंसी का ऑप्शन मिल जाता है, पासवर्ड एंड अकाउंट हो गया, डिजिटल वेलबींग, यहाँ पे भी सारे एक्टिविटीज़ आपको बिल्कुल परफेक्ट मिल जाती है। सिस्टम के अंदर में लाइव ट्रांसलेट यहाँ पे भी मिल जाते हैं एंड्रॉइड ट्वेल्व की तरह, जिसमें लैंग्वेज डाउनलोड करनी पड़ेगी। फिलहाल जेस्चर के अंदर क्विकली ओपन कैमरा है, सिस्टम नेविगेशन मिल जाता है, इसकी भी पूरी सेटिंग्स नॉर्मल है। और अगर आप बटन यूज़ करना चाहो तो भी यूज़ कर पाओगे। हालांकि होम बटन पे अभी आपको कोई भी पिक्सल एनिमेशन ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलता है, लेकिन ये जो है आपका काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पे मिल जाता है। वन हंड्रेड मोड भी दिया गया है और फिर यहाँ पे press and hold power button assistant का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। नीचे फिर यहीं पे जो है अपडेटर का भी ऑप्शन हमें देखने को मिल जाता है। और जो मल्टीपल यूज़र है ये भी आपको एंड्रॉइड ट्वेल्व के मुकाबले चेंज देखने को मिल जाएगा। इसके अंदर भी कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा ऑप्शंस ऐड कर दिया गया जो कि अब आप कंट्रोल कर पाओगे यहाँ से। तो ये चीज़ भी दिया गया इसके अंदर में, जो कि कॉल के लिए भी मिल जाता है। साथ साथ अगर आप न्यू यूज़र ऐड करते हो यहाँ पे तो इसके अंदर भी आप आइकन देख सकते हो इस तरीके से। तो इस तरीके से जो चेंजेस हैं आपको एंड्रॉइड ट्वेल्व के मुकाबले चेंजेस देखने को मिल जाते हैं इन सब में भी। जो ऐसे चेंजेस तो काफ़ी ज़्यादा हैं कि एक एक को बताने लगूँगा तो वीडियो ही काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो यहाँ पे जो है आप फिलहाल आपको ये सारी चीज़ें मिल जाती है। डेवलपर ऑप्शन मैं इनेबल कर लिया हूँ इसके अंदर में और आपको डेवलपर ऑप्शन पे भी चल के दिखा देता हूँ। हालांकि जो इसका एनिमेशन है वो आपको वन एक्स पे बिल्कुल सेलेक्टेड मिल जाता है। स्केल जो एनिमेशन स्केल है तो उसको ज़ीरो पॉइंट फाइव जो एक्स होता है उसको सेलेक्ट करके हमेशा रखो सभी रोम्स में, तो ज़्यादा बेटर ही रहता है। एनिमेशन भी आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा, थोड़ा फास्ट भी देखने को मिलेगा। तो ये जो है आप कर लेना तो ज़्यादा बेटर रहेगा। फिलहाल अगर हम डिस्प्ले कटआउट की बात करें तो यहीं पे जो है आपको हाइड नोच मिल जाता है। हाइड तो हो जाता है, लेकिन अगर आप डिफ़ॉल्ट करोगे तो एक बार में डिफ़ॉल्ट आपका सेट नहीं होगा, फिर अलग अलग आपको सेट कर करके बार बार डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करना पड़ेगा, तब जाके ये बिल्कुल परफेक्ट डिफ़ॉल्ट सेट होता है। तो ये चीज़ थोड़ा सा है। और लॉक स्क्रीन एक बार आपको दिखा दूँ, इसका जो पैटर्न है आप देख सकते हो एनिमेशन यहाँ पे पैटर्न पे, तो कुछ इस तरीके से जो एनिमेशन है आपको पैटर्न पे देखने को मिलने वाला है। तो चेंजेस आपको काफ़ी देखने को मिल जाते हैं एंड्रॉइड ट्वेल्व के मुकाबले अगर आप देखते हो यहाँ पे। और गूगल डिस्कवर अगर आप देखोगे तो ये भी जो है काफ़ी स्मूथ काम कर जाता है। और स्टेटस बार तो हमारा बिल्कुल ही स्मूथ है एनिमेशन के मामले में भी। एनिमेशन भी देखोगे तो बिल्कुल चेंज हुआ पड़ा एंड्रॉइड ट्वेल्व के मुकाबले और काफ़ी ज़्यादा स्मूथ आपको मिल जाता है। पावर मेन्यू नीचे मिलता है, उसकी सेटिंग्स भी नीचे ही रहने वाली एंड्रॉइड थर्टीन में तो। और फिर यहाँ पे आप अगर किसी टाइल पे भी टैप करते हो उसे तो इसका जो एक्टिव एक्टिव वाला जो दिया गया है वो तो आपको ऑलरेडी दिखाई दिया हूँ कि इस तरीके से जो आपका दिखाने वाला है। जो भी एक्टिव ऐप है तो आप चाहो तो यहीं से जो उसे कंट्रोल कर सकते हो, यानी कि उसे स्टॉप भी कर सकते हो, रोक सकते हो उसको डायरेक्ट ही। तो यहाँ पे ये चीज़ भी आपको मिल जाता है। वहीं अगर टाइल्स पे अगर आप क्लिक करते हो तो उसके एनिमेशन की बात करें तो वो भी काफ़ी ज़बरदस्त आपको यहाँ पे मिलने वाला था। एंड्रॉइड ट्वेल्व के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा बेटर होने वाला Android 13 है। तो उसी तरीके से यहाँ पर भी आपको ये चीज़ देखने को मिल जाता है अभी। वैसे टाइल्स तो आपको मोस्टली सभी काम कर रहे हैं, सभी चेक किया काम कर रहे हैं अच्छी तरीके से, तो यहाँ पे ऐसी कोई दिक्कत नहीं मिल रही है। और अगर मैं यहाँ पे और टाइल्स आपको दिखा दूँ तो यहाँ पे एडिट पे जाने के बाद आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से टाइल्स आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। कलर करेक्शन के लिए भी यहाँ पे देखने को मिल जाता है, तो ये सब टाइल्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं इसके अंदर में।
एक बार उसे स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी स्टार्ट करके आपको दिखाता हूँ किस तरीके की परफॉर्मेंस रहती है स्क्रीन रिकॉर्डिंग स्टार्ट करने के बाद। लैग होता है कि नहीं होता, तो यहाँ पे बिल्कुल भी लैग नहीं हो रहा है, जैसा कि वैसा ही है, बिल्कुल कोई भी फ़र्क यहाँ पे नहीं पड़ा है, बिल्कुल सेम रहने वाला है, जो कि काफ़ी सारे रोम्स में फ़र्क पड़ जाता है। एंड्रॉइड 12 में भी आप देखो इतनी सारे रिव्यू किया था, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल पहले की तरह ही देखने को मिल रहा है, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। वॉल्यूम पैनल कुछ इस तरीके से मिल जाता है, हालांकि एक्सपेंड का नहीं है। पावर मेन्यू भी आपको नॉर्मल ही देखने को मिल जाता है इसके अंदर में। और फिर यहाँ पे ऐप ओपनिंग देखोगे तो ऐप ओपनिंग भी आपको फास्ट और स्मूथ देखने को मिलेगी, फुल एनिमेशन के साथ तो है ही, क्योंकि इसमें जो है एंड्रॉयड 12 के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा एनिमेशन अब आपको देखने को मिलता है काफ़ी जगह। तो एनिमेशन पे बहुत ज़्यादा काम किया गया Android 13 में और काफ़ी बेटर किया गया एंड्रॉयड 12 से। और यहाँ पे जो आपका सेलेक्ट का ऑप्शन है ये भी आप आराम से यूज़ कर पाओगे। एक चीज़ और आपको दिखा दूँ Android 13 में अब यहाँ पे कैसा रहेगा कि कोई भी जैसे कि आप कॉपी करते हो, यहीं बस की बात नहीं, कहीं पे भी कोई चीज़ कॉपी करते हो तो यहाँ पर साइड पर इमेज की तरह कुछ इस तरह देखने को मिलेगा। इसे जो है आप यहाँ से बिल्कुल जितना भी कॉपी किया आराम से एडिट कर सकते हो, जो कि एंड्रॉइड 12 के अंदर हमें देखने को ऐसा कुछ नहीं मिलता था, लेकिन यहाँ पे ऐसा चीज़ आपको देखने को ये मिल जाएगा। शेयर भी आप कर सकते हो डायरेक्ट एंड स्क्रीनशॉट मिल जाता है। हालांकि इसके अंदर अभी जो हमें थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं, ट्रैफिक इंडिकेटर ये सब देखने को नहीं मिलता अभी इसके अंदर में, बिल्कुल सिंपल है सारी सेटिंग्स इसकी। और यहाँ पे आप स्प्लिट स्क्रीन भी यूज़ करना चाहो वो भी यूज़ कर पाओगे, फ्री फॉर्म दिया गया है वो भी आप यूज़ कर पाओगे। तो ये सब जो है यूज़ कर सकते हो। फ्री फॉर्म में ज़रूर हल्के फुल्के लैग्स मिलते हैं। बाकी स्प्लिट स्क्रीन में अभी आपको दिखा दूँ तो इसमें भी थोड़ा सा आपको चेंज मिल जाता है, थोड़े बहुत आपको चेंजेस काफ़ी यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं इस तरह। तो आप देख सकते हो जो भी ओपन होने वाला है उसका आइकन शो करने लग जाता है, जो भी अब ऊपर वाला ओपन होगा तो ऊपर का शो करने लग जाता है। तो इस तरीके से ये चीज़ मिलता है, जो कि ये भी एंड्रॉइड 12 में हमें इस तरीके से नहीं देखने को मिलता। अब यहाँ पे कॉलिंग की अगर हम बात करें तो वोल्टी काम कर रहा है, कैरेट वीडियो कॉल भी इसके अंदर काम कर रहा है। बाकी Bluetooth audio, media and calling दोनों पे काम कर रहा है, चेक किया। वाईफाई कॉलिंग सेटिंग से इनेबल करना ये भी काम करता है। प्रॉक्सिमिटी सेंसर भी हमारा वर्किंग मिल जाता है, जैसे कि आप देख सकते हो फेडेड एनिमेशन है। और यहाँ पे स्क्रीन जो कॉल रिकॉर्डिंग है वो भी आपको यहाँ पे मिलता है और ये भी जो है काम कर, बस अलर्ट कर देगा, बाकी काम कर रहा है। और फिर कैमरा इसके अंदर बिल्कुल नॉर्मल सिंपल सा कैमरा देखने को मिल जाता है। बाय डिफॉल्ट की अगर हम देखें एंड जी कैम आप इंस्टॉल कर लेना, क्योंकि जी कैम इसके अंदर 8.5 में इंस्टॉल किया, काम कर रहा है। और यहाँ पे फिर अगर हम बात करते हैं इसके, जैसे कि यहाँ पे ओके गूगल के बारे में, तो ये आपका काम करता है इसके अंदर में लॉक स्क्रीन में भी और होम स्क्रीन पे भी, नॉर्मल में भी और लॉक स्क्रीन पे भी काम करता है। मैप की बात करें जी पी एस की, तो ये भी सब काम कर रहा है। एंड यहाँ पे आपका यूट्यूब है और यूट्यूब म्यूजिक ये सब प्री इंस्टॉल आता है इसके अंदर। बाकी गूगल फोटो में कोई भी अनलिमिटेड स्टोर नहीं मिलता। प्ले स्टोर हमारा इसके अंदर बाय डिफॉल्ट सर्टिफाइड आता है, तो सेफ्टी नेट बिल्कुल यहाँ पे पास है। तो बैंकिंग ऐप आप यूज़ कर पाओगे। जी पे ट्राई किया था, काम कर रहा था इसके अंदर में, तो बैंकिंग ऐप विदाउट रूट भी आप यूज़ कर सकते हो। और फिर यहाँ पे वॉलपेपर इंस्टॉल की तरफ चलते हैं, तो यहाँ पे आपको नॉर्मल सा लग रहा होगा, यहाँ पे थीम आइकन ये सब सारी चीज़ें मिल जाती है, पर कुछ चेंजेस भी हैं। हालांकि यहाँ पे कुछ कुछ ऐप पे सपोर्टेड ना रहे, जो सपोर्टेड है उनको आप ऐड कर लेना। बाकी अगर हम बात करते हैं यहाँ पे इसके सेटिंग्स के बारे में, जैसे कि यहाँ पे वॉलपेपर में जाता है तो ऊपर भी जो आइकन दिया गया वॉलपेपर वाला आप देख सकते हो यहाँ पे, इसमें भी चेंजेस वॉलपेपर चेंज देखने को मिल जाता है ये। बाकी आप अपनी फ़ोटो जो भी है वहाँ से आप ऐड कर सकते हो परमिशन देने के बाद। डिफ़ॉल्ट तो यही हमें मिलती है इसके अंदर में।
लेकिन यहाँ पे चेंज की अगर बात करें, फ़र्क क्या है एंड्रॉइड 12 के मुकाबले में, तो यहाँ पे जो ये देखोगे कलर जो दिए गए हैं, वॉलपेपर कलर तो मिल जाता है, लेकिन बेसिक कलर में अगर आप देखोगे तो काफ़ी सारे कलर के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जो उसमें इतना हमें नहीं मिलता। आप देख सकते हो फेडेड यहाँ पे अलग अलग कलर के बिल्कुल देखने को यहाँ पे मिलने वाले। तो कलर ऑप्शन जो है बेसिक पे आपको काफ़ी मिल जाता है। उस तरीके से वॉलपेपर पे भी आगे जाके और भी ऑप्शन देखने को मिलेंगे ये चीज़, क्योंकि है Android 13 में। और फिर यहाँ पे अगर हम चलते हैं सेटिंग्स की तरफ, तो एक सेटिंग्स और आपको दिखा दूँ जो कि इसके अंदर अभी वर्किंग नहीं है, जैसे कि ऐप लैंग्वेज देखने को मिल जाता है। तब यहाँ पे सारे आपके ऐप सपोर्टेड जब रहेंगे तो यहाँ पे आप एक एक इंडिविजुअल ऐप पे जो है आप अपनी लैंग्वेज जो भी आप ऐड करना चाहो ऐड कर सकते हो, इनेबल कर सकते हो। उस ऐप के अंदर वो लैंग्वेज रहेगी, इस ऐप पे ये इंडिविजुअल लैंग्वेज जो है सेलेक्ट कर सकते हो हर एक ऐप्स के अंदर में, तो ये चीज़ मिलता है। तो नोट 5 प्रो का ऑलरेडी मैं MIUI 13 फीचर का वीडियो बनाया था, अगर आप नहीं देखे तो प्लेलिस्ट पे मिल जाएगा, देख लेना। बाकी एंटूटू स्कोर 4,26,000 इसके अंदर मिलता है। वहीं C P U throttle rate 81% तक हमें देखने को इसके अंदर में मिल जाता है। और जो गीकबेंच स्कोर है जो सिंगल है इसका 502 मिलता है और मल्टी के अंदर 2112 का देखने को यहाँ पे हमें मिल जाता है। तो कुछ इस तरीके से मिलने वाला है। और अब गेमिंग की बात करें तो इसके अंदर वैसे जो अभी तो गेमिंग मोड कोई नहीं मिलता, लेकिन ग्राफिक स्मूथ पे एक्सट्रीम है, बैलेंस पे अल्ट्रा, एच डी पे अल्ट्रा, एच डी आर पे अल्ट्रा तक देखने को मिलता है। तो हम स्मूथ एंड एक्सट्रीम पे खेलने वाले हैं। और एक चीज़ और आपको बता दूँ तो यहाँ पे जो है इसके अंदर जो है ये रोम जो है सपोर्टेड है सिस्टम ई एक्स टी का, तो इसलिए रिकवरी भी वही यूज़ करनी है जो सपोर्टेड है सिस्टम ई एक्स टी, जो सपोर्टेड रिकवरी है उसी का यूज़ करना है, नहीं तो बूट लूप पर भी फंस जाओगे। इसलिए इंस्टॉलेशन हो सके तो वेट कर लेना, इंस्टॉलेशन जो है आज नहीं तो अपलोड कर दूंगा, आपको मिल जाएगा। फिलहाल काफ़ी लोगों को अगर Android 13 के बिल्कुल फीचर्स जानने होंगे, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें अभी देखने को नहीं मिलती है और कुछ काम नहीं कर रहे हैं, तो ऐड होंगे धीरे धीरे। लेकिन अगर आपको जानना है फिर भी तो नोट 5 प्रो की मैं वीडियो बना रखा हूँ, प्लेलिस्ट मिल जाएगी नोट 5 प्रो का Android 13 का। तो उसके अंदर Android 13 के जो फीचर्स हैं आ रहे थे जब बीटा 1 बीटा 2 बीटा थे इस तरीके से, तब वीडियो मैं बना रखा हूँ। तो उसमें आपको फीचर्स अगर जाना होगा तो आप देख सकते हो, उसमें फीचर्स आपको पता चल जाएंगे कि Android 13 के फीचर्स कौन कौन से उसमें मैं बता रखा हूँ। फिलहाल यहाँ पे अभी फ़िलहाल यही सारी चीज़ें हमें मिलती हैं और इसका इंस्टॉलेशन भी आपको देखने को मिल जाएगा। जल्द से जल्द चाहिए तो कमेंट करके बता दीजिएगा। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक भी कर दीजिएगा। वैसे अगर हम गेमिंग की बात करें तो गेमिंग भी इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। जैसे कि बताया कि जो एंड्रॉइड 12 है उसमें बग्स भी आप देखोगे, काफ़ी लोगों से आप सुन रहे होगे कि बग्स जो है एंड्रॉइड 12 में काफ़ी हमें देखने को मिल जाता है, बट Android 13 जो है काफ़ी ज़्यादा बेटर होने वाला है एंड्रॉइड 12 के मुकाबले। एनिमेशन में भी बाकी सारी चीज़ों में और परफॉर्मेंस में भी आपको मिलने वाला है, क्योंकि एनिमेशन जो है काफ़ी ज़्यादा बेटर हो गया है अगर हम देखें एंड्रॉइड 12 के मुकाबले Android 13 में। तो Android 13 में आप जैसे कि इसका जो मीडिया प्लेयर है उसका भी वॉल्यूम स्लाइडर अगर आप देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो चुका है, जो कि एंड्रॉइड 12 पे भी आप कभी स्लाइड करके देखना उसका वॉल्यूम स्लाइडर मीडिया से ही डायरेक्ट, फिर देखना उसमें कैसा लैग देखने को मिलता है, और यहाँ पे काफ़ी स्मूथ है। तो ये सारी चीज़ें हैं, जैसे कि काफ़ी सारी जगह एंड्रॉइड 12 में जो लैग मिलते थे वो यहाँ पे आपको फिक्स मिल जाते हैं। तो बस यही था आज की इस वीडियो में, और वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.